हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू ससे ब्लोग्स फ्रेंड्स आटोम वाइल के बेसिक इंट्रोडक्शन देख रहे हैं जिसमें हम लोगों ने पिछले वीडियो में आटोम वाइल क्या है और इसको आटोम वाइल का जो मुख्य भाग है वो किस भाग पर बाता गया तो मसीन भाग मसीन भाग को मितनली का बाता गया वह एक आइकन कोन सा है? चेचिस और हुग्शन वाहा तको दोलग हम देख चुके थे। आज हम लोग है ंजन या और बिधूट सिस्टम तो कल चेचीस देखे थे आज इंजन देखेंगे और बिधूट सिस्टम और इसी वीडियो में आज दोनों दर इंड करेंगे उसके बाद कल का जो next वीडियो ठढ़ वीडियो रहे गाटम वाल का वेसिक उसमें हम लोग देखेंगे body या carriage जो internal part में भी आ जाते हैं जो जितने भी वहन के internal part हो जाता है वो body या carriage भाग में आ जाते हैं तो वो सब देखेंगे जो लोग दिली police driver का त्यारी अगर सही से करना चाह रहें तो हमारे channel के साथ बने रहीए ताकि कि आपको benefits मिलेगे arrival मिल है टो देये नीचे description में पड़े लिस्ट में हर एक वीडियो का मतलब सज्जिकंग है जैसे और संकेत का उसका एक ळग मोटर या नधीनियम उसका लग पल्य लिस्ट है और इंजन वाला इंजन पार्ट या वहां नद deg रखा उसका अलग प्लेइल क्प्लेइस और प्रेक्ट इस भी साथ में कराते जा रहे हैं जिसमें रोज 25 पचीस किवल कुश्चन कराते हैं और आप देटेल नहीं दो कहा है लेकिन यहां पर धियुरी कलास होता है और यह सब यहां पर होता है और वहां पर हम क्कोस्ट्ट प्रेक्टिस करते हैं तो फिर पूछन कैसे एकजाम में पूछा जाता है तो फिर कैसे नहीं को यह लिए आप लोगों को प्रेक्टिस भी करना आती है चले नेक्स्ट देखते हैं तो कल के वीडियो में हम लोग ने देखा नहीं क्या है तो आटो मुवाइल दो सब्सें मिल ना बना है वह क्या है अटो और मोबाल और टो का उर्थ है इसको हम लोग क्या करते हैं परकार के होते हैं फ्रेम के अधार पेडिये चेज़ परकार के होते हैं लोग में संनरचना सार उसको कितने वर्गों में बता गया है उसके वांब्स न्यंदु इंजन में इन लुश सब्रसने की शुताइब बेशन है विडियो भी ला चुग है पाएज करρεंध समय न हसकता कोопर्स कि आई सिप्शन के प्लेइलिस्ट है उसमें जाके देखिएगा इंजन कब आया पहले कौन सा इंजन आया उसके बाद टूए स्ट्रोक इंजन कैसे काम करता है उसके बाद यह पावर पावर ट्रांस्मिशन सिस्टम भी बता है कि अगर इंजन से पावर मिलता है तो उसको विल तक यानि चक्का तक कैसे पहुंचाया जाता है उसमें कलच का क्या काम है डिफिरेंशियल का क्या का मैं सब कुछ बताए हैं बीच में क्या-क्या लगा रहता है उसके बाद यह भी उस वीडियो में बताए है कि एक नमर गयर म का बेसिक इंट्रो क्या है देखें अगर हम इंजन निकाल दे तो वो क्या डबा हो जाएगा यानि कि वो एड़ सुने थे न डबा है डबा अंकल कर टीवी डबा तो वही हो जाएगा इंजन अगर वो निकाल लेंगे तो क्या होगा कि वो डबा हो जाएगा जिसकी सहायता से किसी भी परकार की उड़ जा सबकान पाइंक you इन्ढरो को यान्रिक उर्जा में रुपा त्रण कियां किसीक आपक परकार के उड़ जाकि यह वह बोला जाता है क्योंकि यह उसमें कैंका सबस्तेंस है कि пог kilow बाद यह लोग आएक जगह से सब्सक्राइब कर दो ने लोग बता दे लेकर नतर सुने अगर अच्छाचछ यह बोल तो बहुत देते हैं इलेक्ट्रिक इंजन नहीं होता है इलेक्ट्रिकल वीकल होता है क्योंकि इलेक्ट्रिकल इंजन कुछ हाई ही नहीं वह क्या होता है उसमें बैटरी लगा रहता है उसमें मोटर लगा इलेक्ट्रिक मोटर बोल सकते हैं इलेक्ट्रिक इंजन नहीं ब करते हैं और हीट एनरजी से हम लोग चाहिए दख्येश्च केमिकल एनरजी में फ्लूड आगया जैसे पिट्रॉल क्या है वह आरहा गैस होता है और हा लिक्विड होता है तो उसको और डीजलिक टाइप कि रहते हैं कि रोस इंटेल भी से भी कितना इंजन चलता है तो उससे हम लोग हीट एनरजी को में कनवर्ट करते हैं उसके बाद हम लोग यांतली कुर्जा यानी कि mechanical work लेते हैं और वही mechanical work हमें विल को rotate कराने में मदद करती है उसके कारण हम लोग एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं जिसको हम लोग वाहन कहते हैं तो यही है तो रुपांटरन होता है यह इंजन निमलिखित पर नालियों में संयुक्त होते हैं मतलब यह बोला है कि इंजन के परमुख ही काई है तो वह काई क्या है पहले तो हम लोग इंजन क्या है को समझ गए कि केमक और μέरhot की को सब loves में ऐंग का और इस पूर्ज से हम लोग मेकेननिकल एनर्जी यानि की अर्शे में धेनिकल के लेती हैं और वह ही मेकेनिकल र के वर्क के कारण वहां एक जगा में दूसरे जगां जाता है इसको एक क्या बोलते हैं इंजन बोलते हैं ऐसे सरल भासा में अगर इंटर्विव और मालेज यह एकजाम दे लिए एकजाम के बाद तो आप लोग इंटर्विव देने जाएगा ना किसका इंटर्विव तो बिहार पुलिस ड्राइवर का क्योंकि बिहार पुलिस का अभी जस्ट पूरा जो घटना करम होता है वो इंजन करता है और इसी को हम लोग इंजन काते है ओके चले नेक्स्ट इसका पर मुख इकाई देखते देखिए इंजन ऐसे रहता है न कोई भी वाहन में देखिए जैसे दिख रहा होगा हुंडा का इंजन लगा हुआ है तो इंजन सब एक ही है बस उसके क्या है कि जे अगर उसी में डाइनेमो लगा दिये तो उसको क्या कर उसमें इलेक्ट्री सिटी लागा दिये तो वो बोर डंप बन जाता है मसीन यहीं है भसको हम ल yağ अलग तो वहęt कर दो सब्सक्राइब करने का तरीका है जो नजरिया है वह अलग अलग रहता है चलिए डेखते हैं सबसे पहला इकाई क्या है आगोर सबस्सक्राइब करकेर दों, जिस्क्राइब करने क्या है तो आप लगो को हम बता दे पेट्रॉल इंजर में ही कर्बोडेटर लगा रहता है और डेजल इंजर में कर्बोडेटर क्योँ नहीं लगा रहता इसका एंसर आप लोग हमें कमेंट बक्स में द Brighton नेक्ष्ट जो भीडियो आएगा उसमें हम् यह कर्बोडेटर पर आएँगे तो उसमें डाब उत्पन किया जाता है जो पिस्टन को धका मालता है यानि कि पावर जेनि अटकिया ऐसे मतलब यैसे एयर और मिल का मिल सुझते पेटरॉल नियंद में आता है उसको देए possess करता दाना दीजल इंजन में तो अलग प्रोसेस है और पेट्रोल इंजन में वहाई स्पार्क प्लक क्या करता है चिंगारी मारता है तो वहाँ पर क्या होए यह महौल गरम रहता है और यहां पर जलने लगता है और उसके कारण पिस्टन टॉप से बॉटम पर पहुंचता है एक दम और जो एक बढर पावज मिलता है वही प्रोसेस सकसर मतलब ग्र्लब कर लाता भी है within और कंप्रेशर भी कर वाता है और यह साइकल बार बार मिलत रहता और यहां पर क्या करेंक रोटेट होते रहता यही इसी यही हैए मेकेनिकल वर्क ओके ? यहां पर आप लगों को समझें पर प्रोसेस में क्या होता है यह ऌर्वगार यह हो गया प्रोसेस स्ण्टर यह और फ्यू का जोता है यहां। जलता है उसी ताइम इतना ना एनरजी मिल गाता है को चारों प्रोसेस करवा देता है ओके तो क्या करता है बीडी से फिर टीडी से जाएगा तो यह जैसे क्या होगा कि यह पिस्टन है यह देखिए कि पिस्टन है जो कहा से जाएगा इへfive को फिल आजाएगा तो दूसरा प्रोसे सुरू होगा और वो जाएगा टीडी सी प्रोसे से यहां जाएगा तो यहां पर पूरा एकदम तो यहां पर महल गरम हो जाएगा ना क्योंकि और फ्यूल को क्या कर रहा है कंप्रेस कर रहा है कंप्रेसर होगा तो वहां टेंप्रेचर दोनों बढ़ जाएगा प्रेसर टेंप्रेचर बढ़ेगा तो सपार्क पलक यहां पर ट टीडी सी से बीडी से पिस्टन आएगा यह इतना पावर मिलेगा कि उसके बाद फिर यह एक जोश है यह पूरा पर्किरिया बार बार होते रहता है और यहाँ पर पिश्टन में क्या करेंग साप लाता है करेंग साप आपस में रोटेट करते रहता है और यहां पर हम लोग कलच लगा देते हैं गेर्वक्स लगा देते हैं उसके बाद यहां पर डिफ्रेंशियल लगा देते हैं यहां दोनों विल लगा देते हैं ओके तो यही है और हम छोमू ड्राइबर यहां पर बईठा है वह गया पेटॉल पंप क्या करेका पेट्रोल डलवाए पेट्रोल डलवाएगा तो कहां डलवाएगा पीछे रहता है इस तक पहुंचाया जाता है और यहां यह सान ही चिल ऐसने कि ऐसी की आहीं मतलब यहां पे देखिए धूल-प्रेशर Chris यह यह क्या करता है यहां तक मतलब फ्यूल इंजक्ट करा जा सके प्रेसर को कंट्रोल करता है तो वह ही है उसके बात टाइमिंग से रहता है जैसे ही इस देख सकते हैं तो क्या है कि यहां पर जैसे ही हवा में आग लगाते हैं, डीजल इंजर में क्या करते हैं, हवा को सक करते हैं, यानि सक्षन में केवल हवा आता है, हवा को कम्प्रेस करते हैं, हवा को इतना कम्प्रेस करते हैं, कि हाई टेंप्रेचर और हाई प्रेसर पे पहुंचता है, और हाई टेंप्रेचर और यह जो यह लेंथ है यह जादा रहता होगा आप डिजल इंजन में गोड़ से देखिएगा जो सिलेंडर ब्लोक का जो लंबाई रहता है वह जादा रहता है वही पेट्रोल इंजन में एकदम छोटा-छोटा रहता है चोटा-छोटा रहता है यह क्यों रहता है नोकिंग की का तो यही होता है तो समझ लेजे फ्यूल सिस्टम यही है जो फ्यूल सिस्टम है ऐसे फ्यूल आता है कैसे ऐसे चलि कैसे आता है देखिए यहां से फ्यूल टैंक है और फ्यूल टैंक से पंप के द्वारा यहां भेजा जाता है और फ्यूल इंजेक्टर के द्वारा इंजिन में इंजेक्ट किया जाता है चलि नेक्स्ट देखते हैं इगनीशन सिस्टम इस सिस्टम द्वारा इंधन को कुरी तरह होता है तो यह केवल और केवल किस में होता हैं पेट्रोल ने शुम तो क कमप्रेसर के कालण हवा में हम लोग लगा यह से इसको वाह वह संधार यह इसे कोई रहता है मिलह कुछ रहता है किoster रहता है कि यह से हम लोग क्या विदयूट को परवावissant आएक आया咯हां से high voltage current आ रहा है हाइब voltage और हाइब करेंट आ रहा है जैसे यहा पे high voltage यहाँ थुरहा गैप रहता हो इसके चाहत क्या रहती है कि हम यह तक clownि यहां तक जाए लेकिन चाहत रहती है लेकिन यहां पर Gap तो वो गैप के कारण वो यहां तक नहीं पहुँच पाता और यहां बीच में क्या है एर है एर रहता है बीच में तो क्या चाहेगा हाई भोल्टेज और हाई प्रेसर के कारण आना तो चाह रहा है लेकिन आने नहीं दिया जा रहा है अगर सीधा अगर यह ऐसे रहता जैसे ऐ किया तो chingari ते हुए आता है कि मिख में यहां पराइपन में आरी है लेक्रज शीमह से dalब जाता है् शुर। श्षबत करें कि में अ filter नियुक्त यहां देखेंगल शीलिखाuesta तो वही यहां एक समाज है cylinder के अंदर fuel और air का mixer और वो high temperature पर रहता है और यही एक चिंगारी पुरा blast करवा देता है तो चिंगारी कैसे यही जो gap के कारण रहता है और यही gap न कभी कभी आप यह सुनते होंगे की carbon लग गया यह तो यह होता है कि यहां तक high voltage or high temperature नहीं पहुंच पाता है लेकिन अगर यह दोनों कोई कारन ब्लकाइब तो क्वैने薇ल में फूर्द सबहें सब्सक्रूष सब्सक्राइब करेंदा यह दखेंगे तो चली सब्सक्राइब कर देखेंगे न लगी लोग पूरा डिटेल और देखेंगे कि आखीड यह चिंगारी और कैसे निकलता है चले नेक्स्ट देखते हैं रूम स्जन्य ब ये क्षिकशन शोके शींदillar किया जाता है ताकि आपर है एच्छी तरह से चारा से करेख्षा अगर करना दोब्रीकेशन रात देखेख्ष्ट क्यों किबाँ रात रह्त है यह क्यों इंजान के पाक्ला कि नह Sizbacks तो आपस में घिस घिस के खराब हो जाएगा तो उसी घिसने के लिए घरम नहों खराब नहोंने के लिए हम लोग क्या करते हैं लूब्रीकेशन पढ़ना लिए यानि कि लूब्रीकेंट सिस्टम का उपयोग करते हैं जैसे कैसे देखिए यहां पे देखिए यहां पे हम लोग ओल जैसे मोबिल जिसको बोलते हैं मोबिल डलवाते हैं यह मोबिल है ना लूब्रीकेशन ओल बोलते हैं उसको तो यहां पे फेयरगिंग टीख फेयरा प्रीट अब्रो गोल्द मिल्डित काम वहत तो सब्सक्राइबिंग मेन ‫ Σेब्टिक के परपस से बहुत ही जो कंपोनेंट के सेफ्टिक के परपस से बहुत ही important है उसके बाद देखते हैं क्या है जब lubricating system हम लोग नहीं पर है उसमें लोग डिटेल में देखेंगी और इसका types भी देखेंगे ओके और यह संपर का क्या का रहा है उसका working बेखेंगे जैसे यह ना लुब्रिकेटिंग संप है ओल फिल्टर है यह सब का ओल पंप है इस सब का वर्किंग प्रिंसपल एकदम डिटेल में देखेंगे अभी तो हम बेसिक बेसिक इंट्रोडक्षन देख रहे हैं चले नेक्स्ट देखते हैं खुलिंग पर नालिक इस सि आपके वीडियो देखिए रेडियेटर वाला एकदम तीन वीडियो है वह भी जहम जहम बाला फिल लेकर तब देखिए एकदम मजा आजाएगा आपको बताएं आईसा मजा आएगा जो आपको कभी सोचे नहीं होंगे उसमें हम लोग क्या की है प्रेक्टिकल भीव में इस करना है तो वीडियो इसी हमारे प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन के जो इंजन पार्ट्स वाला प्लेलिस्ट है उसमें वह वीडियो तीनों रखा हुआ है आप लोग जाके देख सकते हैं और यह देखिए जैसे कुलिंग सिस्टम यह सब बताए थेक्दम हाव वाला फिल मतल परकिंग लाइट वायप पर अदेना है तो उसमें पैसे मतलब करेंट टेंगारा रहा तैंटने को तो उसमें बताएंगे पूरा लेकिन इतना समझ लेजिए आटो मोवाइल बिद्धू सिस्टम निम्लिखित पार्ट में होते हैं बैटरी डाइनेमो उसके बार अल्टरनेटर लाइटिंग सिस्टम और एक चार में वाइरिंग भी जोड़ लेजिए वाइरिंग भी एक इंपोर्टेंट पार्ट है यह सब क्या चीज है बिद्धूट सिस्टम पर नाली का पार्ट है तो आज हम लोग यहीं रहने देते हैं और आई होप आप लोगों को यह जितना भी हम बताएं यह सब आप लोग अच्छा लगा होगा मतलब वीडियो जो भी बताएं तो आप ल टेलीग्राम का ग्रूप है वह नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है वहां से जाके टेलीग्राम जोइन कर लिए ताकि जो भी अपडेट होगा वह आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचे क्योंकि उसमें 600 पलस मेंबर अभी तक देली पुलिस ड्राइवर का जो ग्र जितना विसलेवस है तो उसमें क्यूज करवाएंगी क्या रहेगा कि उसमें कोश्चन रोज 50-50 कोश्चन देंगे एक दम पोल के टाइप में आपको उसको एंसल देना है लेकिन वह कब करवाएंगे जब अभी प्रेक्टिस चला है प्रेक्टिस स्रीज प्रेक्टिस सेट यही से 50 नमर के 50 कोश्चन करते हैं रोज चलता है तो इसके लिए क्या करना है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है वेल आइकन को दबा देना है ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो वह आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचा और उसका आप लाहूट है और वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक कर देजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धरनेवाद जाहें